Hello students, welcome to VIDYAN PATHSHALA. I am Payal, your maths teacher. So यहाँ पे स्लाइड पे दिख रहा है कि मैं आज क्या पढ़ाने वाली हूँ, जो है कि मैथमेटिक्स क्लास 8 की ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन का मतलब है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन मीन्स कि सिलेबस में क्या-क्या है, क्या हम लोग पढ़ेंगे, जानेंगे, फिर उस सिलेबस के अंदर वो टॉपिक में क्या-क्या है, उस टॉपिक को भी हम लोग ब्रीफली देखेंगे। ओके ओके सो ये जो क्लास है, ये जो स्टूडेंट्स है क्लास 8 की सीबीएसई बोर्ड्स की, उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। और वो स्टूडेंट्स छोड़ के जो लोग गवर्नमेंट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन लोगों के लिए भी उतना ही हेल्पफुल है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जो लोग गवर्नमेंट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं उन लोगों के लिए बेसिक क्लियर रखना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। सो वो बे-, बेसिक क्लियर करता है ये 8 9 10 की classes. So you should follow this class. और इस क्लास में हम लोग सिर्फ NCERT की जो सिलेबस है वो सिलेबस ही सिर्फ कवर नहीं करवाएँगे, उसके साथ-साथ एक्सरसाइज जो है सारा एक्सरसाइज बहुत आराम आराम से हम लोग देखेंगे और सॉल्व भी करेंगे। और ज-, इन जनरली जो सीबीएसई बोर्ड्स की बुक्स है वो NCERT फॉलो करती है, तो मैंने NCERT, NCERT की काफ़ी सारा बुक्स देखी है जिसमें, अ, जो मैंने यहाँ पे लिखा है जो सिलेबस, वही सब सिलेबस है लगभग सेम। सो पहले जो है, अब हम लोग सिलेबस की तरफ जाएंगे। टॉपिक्स जो जो हम लोग कवर करने वाले हैं वो जैसे कि पहले है रैशनल नंबर, ठीक है। तो हम लोग बहुत आराम आराम से समझेंगे कि क्या क्या है ये टॉपिक के अंदर। ओके, सो देखो रैशनल नंबर जो है, ये रैशनल नंबर पढ़ने से पहले कुछ चीज़ हम लोग को जानना पड़ता है, जैसे कि है नेचुरल नंबर, होल नंबर, इसके बाद आता है इंटीजर्स। ओके, अब इंटीजर्स में भी पॉजिटिव इंटीजर्स होता है, नेगेटिव इंटीजर्स होता है। ओके, उसके बाद रैशनल नंबर। सो जो रैशनल नंबर होता है रैशनल नंबर। अब मैं अगर थोड़ा ब्रीफली इसको समझा दूँ अभी, तो रैशनल नंबर होता क्या है? रैशनल नंबर होता है कोई डिजिट को हम लोग अगर p बाई क्यू फॉर्म में लिखते हैं तो वो रैशनल नंबर कहलाता है। अब ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। लाइक आप लिख सकते हो two by three minus four by five, तो ये हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। तो जब हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे फिर उसके बाद रैशनल नंबर का प्रॉपर्टीज़ आता है, जैसे कि क्लोजर प्रॉपर्टी। तो जब हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे तब आराम आराम से सारा कुछ समझेंगे कि क्या-क्या है चैप्टर में। ओके, उसके बाद आता है linear equations in one variable. So ये जो लीनियर इक्वेशन है ना, ये लीनियर इक्वेशन बोलने से पहले मैं कुछ बोलना चाहती हूँ कि आप लोग जो लोअर क्लासेस है उस सब में भी इक्वेशन पढ़े होंगे, लेकिन जितना आप हायर क्लासेस में जाएंगे ना तब स्टैंडर्ड उतना ही हाई होते जाता है। तो इक्वेशन मतलब क्या, जैसे कि मैं यहाँ पे एक इक्वेशन लिख रही हूँ, जैसे कि x plus three is equals to ten, ये एक इक्वेशन हो गया। ये छोड़ के फ्रैक्शन में भी इक्वेशन हो सकता है, जैसे कि फ्रैक्शन में कैसे, two y plus five by three is equals to y, ये भी एक इक्वेशन है। तो ये लेवल बढ़ता जाएगा तो वो इक्वेशन भी हम लोग सॉल्व करेंगे। ओके, अब देखो नेक्स्ट जो आता है वो है अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटरल्स। अब क्वाड्रिलेटरल से ही समझ में आ रहा है कि फोर साइडेड है। अब फोर साइडेड क्या क्या होता है, ट्रेपीजियम होता है, रोम्बस होता है, रेक्टेंगल होता है, स्क्वायर होता है, तो ये सारा कुछ देखेंगे। फिर उस सब का डायगोनल क्या होता है ये सब भी हम लोग जानेंगे। ओके, नेक्स्ट है प्रैक्टिकल ज्योमेट्री। सो ये जो प्रैक्टिकल ज्योमेट्री है जिसमें हम लोगों को ज्योमेट्री बॉक्स लेके बैठना पड़ेगा, प्रैक्टिकली सब करके देख, देखना पड़ेगा, ठीक है। और ये जो प्रैक्टिकल ज्योमेट्री है इसमें प्रैक्टिकली डायग्राम बनाने से पहले आपको जानना पड़ेगा कि क्या होता है साइड, क्या होता है एंगल, ठीक है। जैसे कि मान लो आप एक ट्रायंगल आपने एक ड्रॉ किया, तो ये हो जाता है सारा साइड और ये होता है एंगल। जैसे कि ये होता है साइड और ये होता है एंगल, ठीक है। ओके, अब हम लोग देखते हैं, तो ये साइड एंगल जानने के बाद हम लोग ड्रॉ कर पाएंगे जो भी सारा डायग्राम होगा। ओके, तो ये चैप्टर भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग सा है। नेक्स्ट है डेटा हैंडलिंग। डेटा हैंडलिंग में जैसे कि bar graph, data grouping, pie chart, circle graph, ये सारा आता है। तो ये सब भी हम लोग देखेंगे कि डेटा कैसे हैंडल किया जाता है। ओके, अब जो दो नेक्स्ट चैप्टर है ना, square and square root and cube and cube root, ये दो चैप्टर बहुत बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है और, और इम्पोर्टेंट भी चैप्टर है, क्योंकि आप जो इस क्लास में जानोगे वो आपको ज़िंदगी भर काम आएगा। तो जैसे कि बहुत छोटा-छोटा डिजिट से स्टार्ट होगा, स्क्वायर, स्क्वायर रूट या फिर क्यूब, क्यूब रूट। जैसे कि हम लोग यहाँ पे लिख रहे हैं, देखो, जैसे कि two square is equals to four and इसका अगर हम लोग रूट अंडर करेंगे कि root under four is equals to two. वैसे ही क्या होगा अगर हम लोग लिखेंगे cube, two cube is equals to eight और इसका अगर क्यूब रूट निकालेंगे तो हो जाएगा टू। तो ऐसे ही जैसे पहले हम लोग ये देख लिए कि स्क्वायर कैसे किया जाता है, स्क्वायर रूट, उसके बाद क्यूब, क्यूब रूट। तो ये square, square root, cube, cube root बहुत, बहुत ही छोटा डिजिट से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद धीरे धीरे हम लोग बड़े डिजिट के ओर जाएंगे। तो ये सीखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आता है कंपेयरिंग क्वांटिटीज़, जिसमें रेशियो, परसेंटेज, डिस्काउंट, इंटरेस्ट, उसमें भी सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, ये सारा कुछ हम लोग आराम आराम से जानेंगे। ओके ओके नेक्स्ट है देखो algebraic expressions and identities. Okay, तो ये जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होता है इसका हम लोग एडिशन, सब्सट्रैक्शन ये सब करना सीखेंगे। ओके, तो अब आप लोग बोलोगे कि मैम, अ, हमें तो एडिशन सब्ट्रैक्शन करना आता है, तो फिर नया क्या सीखेंगे इसमें? नया भी सीखना है, जैसे कि हम लोग इसमें नॉर्मल डिजिट का नहीं, जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होता है उसका सीखेंगे कैसे किया जाता है एडिशन सब्ट्रैक्शन। सपोज मैंने, मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ तो आप लोगों को जानने में थोड़ा सुविधा होगा। जैसे कि मानो यहाँ पर एक एक्सप्रेशन है seven x square minus four x plus five और नीचे में और एक एक्सप्रेशन है नाइन एक्स माइनस टेन। ये मैं अभी के लिए बोल रही हूँ, जब हम लोग ये चैप्टर पढ़ेंगे तो बहुत बारीकी से और बहुत डिटेल में पढ़ेंगे और बहुत आराम से समझेंगे और इतना एक्सरसाइज करेंगे कि आप लोगों को हम्म, मतलब सॉल्व करते करते कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा और गलती भी नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि हम लोग यहाँ पे एडिशन कर रहे हैं, ठीक है। एडिशन क्या होगा, seven x square plus nine plus five x minus five, ये हो जाएगा। तो ये हम लोग जब चैप्टर करेंगे, और ये सिर्फ एडिशन सब्ट्रैक्शन नहीं, उसके साथ साथ आ, ये जो चैप्टर है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का, इसमें आपका आएगा फैक्टर्स, कोफिशिएंट, ये सब भी आएगा। ओके, फिर बाइनोमी बाइनोमियल क्या होता है, ट्राइनोमियल क्या होता है, पॉलिनोमियल इक्वेशन क्या होता है, ये सब भी हम लोग देखेंगे। ओके, सो नेक्स्ट है विजुअलाइजिंग सॉलिड शेप्स। ये सॉलिड शेप्स जो होता है, जैसे कि सिलेंडर, सर्कल, जो two dimensional figure, three dimensional figure, फिर कोन, क्यूब, ये सब लोग मतलब ये सब हम लोग देखेंगे। उसके बाद पहले तो हम लोग जानेंगे फेसेस क्या होता है, एजेस क्या होता है, ठीक है। उसके बाद ये सब कुछ हम लोग धीरे धीरे से जान जाएंगे। नेक्स्ट होता नेक्स्ट है जैसे कि मेंसुरेशन। ये भी एक इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है। अगर आपको समझ में आ गया, जो कि मैं बहुत अच्छे से करने वाली हूँ, बहुत अच्छे से समझाने वाली हूँ मेंसुरेशन, तो ये आ, समझने के बाद आ, आप बहुत आराम से सॉल्व कर पाओगे जो जो प्रॉब्लम्स होंगी। जैसे कि इसमें हम लोग देखेंगे rectangle, square, circle, triangle, trapezium, polygon, cube, cuboid, cylinder, ये सारा कुछ। तो इसमें एरिया, वॉल्यूम, पेरीमीटर, ये सारा कुछ हम लोग देखेंगे, ठीक है। जैसे कि मान लो मैं एक एग्जांपल देती हूँ, एक स्क्वायर है, ठीक है, एक स्क्वायर है, इसका साइड है ए, चारों तरफ मतलब स्क्वायर का तो फोर जो साइड है इक्वल होता है, तो इसका फॉर्मूला आ जाएगा एरिया का। कि इसका फॉर्मूला अगर हम लोग लिखेंगे एरिया, तो इसका फॉर्मूला होगा ए स्क्वायर, और इसका जो पेरीमीटर है पेरीमीटर का फॉर्मूला हो जाएगा फोर ए, ठीक है। तो अगर मानो कि ये जो, अगर मान लो ये जो स्क्वायर है इसका साइड दिया हुआ है a is equals to four, तो इसका एरिया कितना होगा, ए स्क्वायर मतलब फोर स्क्वायर, फोर स्क्वायर मतलब सिक्सटीन, और इसका पेरीमीटर क्या होगा, फोर ए मतलब four into four, four A, A का मतलब four, so four into four perimeter भी हो जाएगा सिक्सटीन। सो ये जो सारा कुछ है फॉर्मूलाज, फिर उसको अप्लाई कैसे करेंगे, ये सब कुछ हम लोग बहुत अच्छे से सीखेंगे। ओके, सो नेक्स्ट जो चैप्टर है वो है एक्सपोनेंट्स एंड पावर्स। सो ये एक्सपोनेंट्स एंड पावर्स क्या होता है, एक्सपोनेंट्स का कुछ रूल्स होता है, कुछ लॉज होता है, पॉजिटिव एक्सपोनेंट होता है, नेगेटिव एक्सपोनेंट होता है, ये सब कुछ हम लोग देखेंगे। बेसिक जो चीज़ है, जैसे कि मानो मैंने यहाँ पे लिखा two cube is equals to eight, ये जो टू है ये होता है बेस और ये जो थ्री है ये होता है आपका एक्सपोनेंट, ठीक है। ओके, सो ये भी डिटेल में जानेंगे, इसका प्रॉपर्टीज़ क्या होता है, पॉजिटिव एक्सपोनेंट क्या होता है, नेगेटिव एक्सपोनेंट क्या होता है। ओके, ओके, नेक्स्ट है डायरेक्ट एंड इनवर्स प्रोपोर्शन। जैसे कि डायरेक्ट और इनवर्स प्रोपोर्शन में बस थोड़ा बहुत मैं अभी बता रही हूँ, जैसे कि एक्स एंड वाई, एक्स और वाई अगर ये दो डायरेक्ट प्रोपोर्शन में हैं तो इसको हम लोग लिख सकते हैं एक्स प्रोपोर्शनल वाई, और अगर इनवर्स प्रोपोर्शन में है तो इसको हम लोग लिखेंगे x proportional one by Y. ये हो गया डायरेक्ट, ये हो गया इनवर्स। ओके, सो इसको भी अप्लाई कैसे करेंगे वो जानेंगे हम लोग जब हम ये चैप्टर कवर करेंगे, ठीक है। Okay, so the next chapter is factorization. बहुत इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है। Factorization is a very interesting and very important chapter. So बहुत अच्छे से हम लोग करेंगे फैक्टराइजेशन को। जैसे कि बेसिक मैं कुछ बता रही हूँ, आप जान लो। जैसे कि एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन से पहले अगर हम लोग नेचुरल नंबर का देखें फैक्टराइजेशन, जैसे कि थर्टी एक नेचुरल नंबर है, ओके, इसका factorization one into thirty, okay, so two into fifteen, then five into six, then बीच में एक था थ्री इंटू टेन। सो ये जो सारा कुछ है ना, ये थर्टी का फैक्टर है, ये सारा कुछ थर्टी का फैक्टर है, ठीक है। सो वन बेसिकली सब डिजिट में होता है, सो हम लोग इसलिए वन का यूज़ उतना नहीं करते हैं, लेकिन जब इन स्पेशल केसेस में हम लोग वन को लेते हैं, ठीक है। अब अगर हम लोग मानो कि कर रहे हैं कि जैसे कि एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एक ले लिया, जैसे कि थ्री एक्स वाई, इसका फैक्टराइजेशन अगर करेंगे तो क्या होगा, तो ये होगा three into x into y. So ये हो जाएगा इसका फैक्टराइजेशन, ठीक। तो नॉर्मल नंबर का जैसे फैक्टराइजेशन होता है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का भी फैक्टराइजेशन होता है, ठीक है। तो वो हम लोग जानेंगे पूरी तरह से, अच्छे से सीखेंगे, फिर एक्सरसाइज करेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है इंट्रोडक्शन टू ग्राफ। अब ग्राफ में क्या-क्या आता है, बार ग्राफ आता है, लाइन ग्राफ आता है, हिस्टोग्राम आता है, पाई चार्ट आता है। एक ग्राफ का कॉमन एक जो चीज़ है वो होता है जैसे कि ये, ये हो जाता है आपका एक्स, ये हो जाता है आपका एक्स एक्सिस, ये हो जाता है आपका वाई एक्सिस, फिर डेटा पुट करना पड़ता है। ये सब कुछ हम लोग जानेंगे, बहुत आराम आराम से सीखेंगे। ओके, सो नेक्स्ट जो है, मतलब जो लास्ट चैप्टर है प्लेइंग विथ नंबर्स। अब प्लेइंग विथ नंबर्स का मतलब नंबर से खेलना ऐसा नहीं है, जैसे कि डिफरेंट फॉर्म ऑफ नंबर्स, फिर डिविजिबिलिटी देखना। अब डिविजिबिलिटी में जैसे कि आप मानो फिफ्टी, फिफ्टी डिविजिबल, हम लोग कैसे पता करेंगे कि फिफ्टी क्यों पाँच से डिविजिबल होता है, तो जब फिफ मतलब कोई भी डिजिट, मतलब कोई भी नंबर के लास्ट में अगर ज़ीरो या फिर फाइव होता है तो वो फाइव से डिविजिबल होता है। ओके, जैसे कि फिफ्टी हो गया। तो ऐसे ही डिविजिबिलिटी चेक करना कि टू से डिविजिबल क्यों है, फोर से डिविजिबल क्यों है, उसका जो लॉज है वो हम लोग देखेंगे, जानेंगे। ओके, सो ये जो सारा चैप्टर है हम लोग बहुत अच्छे से बारीकी से बहुत डिटेल में पहले तो थ्योरी सॉल्व थ्योरी जानेंगे, फिर थ्योरी सीखने के बाद हम लोग एक्सरसाइज में बहुत अच्छे से एक्सरसाइज करेंगे, एक्सरसाइज में सारा जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व करेंगे। सो आप लोग जुड़े रहिए हम लोग के VIDYAN PATHSHALA से, and keep learning and thank you so much for watching.